मैं हूँ अक्षय चवान और आज हम जानेंगे सिक्किम रियासत की कहानी सिक्किम भारत की सबसे महत्वपूर्ण रियासतों में से एक है क्योंकि इसका संबन्ध इंटरनाशनल जियो पॉलिटिक्स के साथ आता है जो बंगाल है उसके उत्तर में स्थित और जो सिक्किम है वो तीन देशों के साथ उसकी बाउन्डरी जुड़ी हुई है एक तरफ नेपाल है एक तरफ उत्तर में चाइना है एक तरफ भूटान है तो सिक्किम का जो इतिहास है सिक्किम रियासत का वो बहुत ही महत्वपूर्ण है और एक इंट्रेस्टिंग बात सिक्किम के बारे में ये है कि भारत की जो बाके रियासते थी वो 1947 में जो भारत के आजादी के बाद विलीन हो गई थी पर सिख्यम 1975 में विलीन हुई मतलब भारत आजाद होने के almost 28 साल बाद इसकी विशेश कारण है और ये हम जानेंगे सिख्यम का इतिहास समझने के लिए हमें उसका geographical location समझना बहुत ही महत्वपूर्ण है सिख्यम अगर आप देखे तो हिमालय की बीच में स्थित है और interesting बात ये है कि जो बंगाल से लेकर तिब्बत में जो रूट जाता है सबसे आसान और कम खतरनाक रूट जो हिमालय के पहाडियों में से वो सिख्यम में से ही जाता है जो चुम्बी वैली से और इसलिए ancient period से जो बौद धर्मिय के जो धर्म गुरू थे या monks थे या merchants थे वो सब सिख्यम से ही तिब्बत जाते थे अब उस समय around 749 में जो बौद धर्म के बहुत ही फेमस जो धर्म गुरू है गुरू पद्म संभवा जनोंने तिब्बत और Central Asia और वहाँ पर जो बौद धर्म को फैलाया तो वो इसी रूट से बंगाल से सिक्किम से होते हुए तिब्बत गए थे और उन्होंने ही जो बौद धर्म के शुरुवात तिब्बत में की थी उस समय जो यहां के जो मूल रहीवासी थे वो थे लेक्चा ट्राइब तो जो उनका अपना धर्म था वो उनके अपने देव थे भगवान थे और उसके साथ कुछ और भी ट्राइब यहां पर रहती थी जैसे की लिंबू ट्राइब हो मगर ट्राइब हो और ये उनके अप एक पहाड़ी इलाका था, यहाँ पर जमीन इतनी अच्छी नहीं थी, except a few valleys. तो यहाँ पर जो कुछ valleys हैं Sikkim में, जहाँ पर जो चावल का उगान होता था, और इसी कारणवर्ष, जो Sikkim का जो नाम है, जो local Sikkimese language में और Tibetan language में, वो था Dejong. Dejong मतलब the valley of rice, या चावल की घाटी. तो इस तरह से यहाँ पर लेचा लोग रहते थे और चावल और उनके जो traditional occupations हैं, वो किया करते थे. Sikkim रियासत जो है, उसकी शुरुवात होती है 1641-42 में. तो एक कहानी के अनुसार, यहाँ पर तीन बौध लामा आए और उन्होंने उस समय एक बहुत prophecy चल रही थी, कि जो great guru padma sambhava है, उन्होंने की एक prophecy बनाई थी, कि एक समय आएगा जब चार great बौध धर्मिया के लामा और great people of the Buddhist religion यहाँ पर मिलेंगे और यहाँ पर इन घाटियों में एक बौध राज बनाएंगे. तो कहानी के अनुसार, यह जो तीन लामा आए थे, उन्होंने एक फुटसुम नामग्याल करके एक राज कुमार थे, टिबेटन राज कुमार थे, उन्हें सिक्किम का राजा चुना, और उसी के साथ 1642 में सिक्किम राज की शुरुवात होई. अब यह जो नामग्याल जो राज परिवार था, वो तिबबती मूल का था, और तिबबत के नौर्थीस्ट में एक खाम प्रोविंस है, जो तिबबत चाइना का बॉर्डर है, वहाँ पर एक खाम रीजिन है, और वहाँ से वो बिलॉंग करते थे, और फिर वो तिबबत आय पर अपना राज बसाया, अब एक बहुत इंट्रिस्टिंग बात है कि ये वो जो नामग्याल परिवार था, वो भूटिया कम्यूनिटी का था, जो ये जो भूटिया है, जो इवन भूटान में भी जो भूटिया कम्यूनिटी है, तो ये भूटिया कम्यूनिटी के थे, औ और उन्होंने जो ट्रडिशनल लेप्चाज थे यहां के इन्हाबिटेट्स उनके साथ एक सुलह की थी, ट्रीटी की थी, एक जगा पे जिसे क्राबी लुंग स्टॉक कहा जाता है, आज भी आप वो देख सकते हैं कि इन दो जो कम्यूनिटीज हैं, उनमें जो ट्रीटी वो मिलकर सिक्किम पर राज करेंगे, अब ये तो बहुत अच्छी बात थी, पर इसके पड़साथ तो हमें आगे भारत के सुपनेता के बाद हमें काफी देखने को मिले, एक बात ये थी कि लेप्चा जो कम्यूनिटी के जो एल्डर्स थें, उनका मानना था कि ये जो फु लेप्चा के भगवानों को मानेंगे, पर जब उन्होंने अपना राज शुरू किया तो बुद्धिस्ट स्टेट और वो बहुत धर्म को मानने लगे, तो इसलिए नामग्याल राज परिवार पर उनका शराप है, उनके जो भगवान, लेप्चा भगवानों का शराप है, ये उनका मानना था, और इसके भी हमें बहुत इंटरिस्टिंगली भारत के आजादी के बाद इसके भी हमें इफिक्स देखने को मिलते हैं, अठारवी शतादी में क्या हुआ, जो सिक्किम है, उसके दो बहुत पावरफुल नेबर्स दो साइड पे हुए, एक साइड पे नेपाली और गोर्खास जो उस समय के सबसे पावरफुल फाइटिंग फोर्स थे और उन्होंने काफी सिक्किम की टेरिटरीज कैप्चर कर ली थी, in fact अगर उनका वेस्टवर्ड एक्सपैंशन देखे गोर्खाओं का तो वो लिटरली कांगडा और पंजाब तक वो पूर उतरांचल, हिमाचल को पूरा कैप्चर करके वहां तक कांगडा तक पहुच गए थे, और यहां पर उन्होंने सिक्किम के भी काफी टेरिटरीज को कैप्चर की, similarly जो भुटान था, उन्होंने भी काफी सिक्किम की टेरिटरीज कैप्चर की, तो इसलिए आप अगर देखे तो सिक्किम का एक very peculiar ऐसा shape है, एक ऐसा street, क्योंकि उसे expand करने की जगा ही नहीं थी, इसलिए वो ऐसा लंबा एक shape है सिक्किम का, तो जैसे हमने आपको बताया कि जो अठारवी शतापदी है, तब काफी जो गुर्खाओं के invasions हो रहे थे, तो सिक्किमीज ने तंग आकर अं या packed with the devil, तो early 1800s है, तब जो सिक्किम के राजा है, उसने British East India Company से मदद मांगी कि हमें प्लीज नेपालियों के खिलाफ मदद कीजे, अब यह वही समय था जब even अंग्रेज और नेपालियों की भी जो अंग्लो गोर्खा वार्स जिसे हम बोलते हैं या अंग्लो नेपार वा पेर जमाने का एक कारण ही चाहिए था, तो अंग्रेज बहुत खुश हुए, उन्होंने जो सिक्किम की मदद की और नेपाल के साथ, मतलब जो लड़ाई हूँ, उसके साथ एक ट्रीटी हुई, and 1817 में सिक्किम और जो अंग्रेज हैं, उनके बीच में एक ट्रीटी और फ् वहाँ पर पहुचना आसान नहीं था, वो बहुत ही जियोग्राफिकली आइसोलेटेड एरिया था, हिमाले थे, एक तरफ तिबद के एक तरफ रश्या था, जो एकस्पैंड कर रहा था, एक तरफ चाइना था, और अंग्रेज हैं कुछ भी करके तिबद पर अपना एक आजा थे, उन्हें फॉर्स किया कि एक ट्रीटी के तहट कि जो डारजीलिंग है, उससे वो सीड करें, कि हमें नहीं हमें सानेटोरियम, मतलब जो हमें बंगाल की गर्मी सहन नहीं होती है, और हमें एक सेटल्मेंट बनाना है, तो इस तरह से उन्होंने डारजीलिंग एक ल गड़ा हो गया, और फाइनली फिर जो 1861 है, उसमें जो सिक्किमीज है और ब्रिटिश गवर्मेंट है, जो ब्रिटिश इंडिया की गवर्मेंट है, उसने एक ट्रीटी साइन की, जो 1947 तब फिर एक बनी रही, और इस ट्रीटी के तहट, सिक्केम बिकेम अ प्रोटेक्टेड प्रिंसली स्टेट अंडर द ब्रिटिश राज, बीसवी शताबदी के शर्वात में सर ताशी नामग्याल सिक्किम के राजा बने और उन्होंने काफी साल तक राज किया, मतलब अल्मोस्ट नाइंटीन से लेकर लिटरली 1961 तक, तो उन्होंने उनका काफी बड़ा कार्यकाल था, उन्होंने सिक्किम को डिवेलप करने की कोशिश की, यहां पे सडके बनाई, स्कूल बनाई, और एक अंग्रेजों के साथ उनके काफी अच्छे रिच्टे थे, तो सर ताशी नामग्याल के जो बड़े बेटे थे, वो पाइलट थे रॉयल एर फोर् इसके बाद जो उनके दूसरे बेटे थे, प्रिंस थोंडूप वो जो जो रिॉवराज बने सिक्किम के और इसका बाद में सिक्किम के इतिहास में एक effect हुआ और interesting बात ये है कि जैसे मैंने आपको पहले बताया कि जो नामग्याल परिवार राज परिवार पर शराप था कि बड़ा बेटा कभी भी गदी पर नहीं बैठता है और बड़े-बड़े की हमेशा मृत्य हो जाती है तो ये हमें नामग्याल और सिक्किम रियासत की इतिहास में हमें काफी बार देखने को मिलता है 1947 में जब भारत आजाद हुआ तब सर्दार वलबाई पटेल और जो वीपी मैनन है उन्होंने भारत की जितनी भी रियासते थी उन्हें सब को भारत में विलीन करवा दिया पट इंट्रिस्टिंग बात ये है कि जवारलाल नहरू ने चौन्स्टिटुएंट असेम्बली है जो भारत की उसमें ये अनाउंस किया था कि जो सिक्किम और भुटान है वो special cases है और इन दो रियासतों को विलीन नहीं किया जाएगा और इसलिए unlike बाकी जो सारी रियासते थी जो सिक्किम और भुटान है उसे अलग रखा गया और इसका एक कारण ये भी था कि जो तिब्बत था और जो चाइना था तो क्योंकि इसका एक बहुत ही sensitive जो location था तो उस समय जो policy थी जो British लोगों की और फिर बात में भारत सरकार ने थोड़े सालों के लिए चलाई कि भारत और चीन के बीच ये buffer states हो जैसे तिब्बत, नेबाल, सिक्यम और भुटान तो इनिशली जो भारत सरकार है उन्होंने यही policy continue रखी अब जो सिक्यम में एक problem ये था कि 1860s और 70s में काफी जो नेपाल से लोग थे वो यहां पर आकर बस गए थे और by 1947 ये जो एथनिक नेपाली से ना सिर्व गोर्खाज बट बाकी tribes से भ गोर्खा नहीं बोलेंगे तो उस समय सालों तक ये लोग यहां पर आकर सिक्यम में सेटल होते रहे और लिटरली 1947 में जो एथनिक नेपलीस है उनकी जो आबादी थी वो 75% of the population थी ये जो एथनिक नेपलीस थे वो बहुत गरीब लेबरर्स, फार्म वर्कर्स थे और सिक्यम में जो रूलिंग क्लास था जो रूलिंग एलीट था वो लेप्चा भूटिया कम्यूनिटी से था वो 25% of the population तो भारत आजाद होने के बाद यहां पर जो 1948-49 में यहां पर आंदोलन चला कि हमें राइट्स मिलने चाहिए हमें डेमोक्राटिक रूल यहां पर होना चाहिए और जो सिक्किम का भारत के साथ मर्जर होना चाहिए जनता की बहुत इच्छा थी कि सिक्किम भारत का हिस्सा बने पर जो भारत सरकार थी वो नहीं चाहती थी कि पूरा मर्जर हो और वो चाहती थी कि जो सिक्किम के राजा है वही उनकी ताकत बनी रहे और इसी तरह से 1950 में एक treaty हुई जिसकी तहत Sikkim became a protectorate of India उसे protectorate कहा जाता था कि संरक्षित एक राज्य हम बोल सकते हैं तो वो पूरी तरह से भारत का हिस्सा नहीं था पर उसका जो defense है और communication है और जो foreign affairs है और ये जो कुछ जो areas है वो भारत सरकार उनके लिए चलाता था अब initially जो भारत सरकार की जो position थी वो यही थी कि Sikkim की autonomy हो या Sikkim का जो एक semi independent status हो से बनाए रखा जाना चाहिए पर जो international geopolitics है वो बदलने लगा अब जो communist है चाइना के उन्होंने तिबद पर कबजा कर लिया वहाँ पर पूरा जो दलाई लामा का शासन को destroy कर दिया जो 61-62 काफी tensions भारत और चीन में बड़ी अरुणाचल में जंग हो गई और अकसाई चीन का इलाका चीन ने कबजा कर लिया तो बहुत अब Sikkim का महत्वा बहुत बढ़ने लगा वह लिटरली तीन देशों के बीच में स्थित्ता और अगर आप थोड़ा नीचे जाए तो फिर East Pakistan जो आज का Bangladesh है वो था तो अब इतने strategic location को भारत अंदेखा नहीं कर सकता था अब दूसरा problem भारत सरकार के साथ ये हो रहा था कि ये जो crown prince thundup है उन्होंने 1960s, early 60s में एक American औरत Hope Cook के साथ शादी कर ली तो Hope Cook के साथ शादी करने के बाद सर ताशी नामग्याल का जल्द ही निदन होगे 1961 में और जो thundup है वो Sikkim के राजा बने जिनने चोगयाल चोगयाल मतलब the just ruler तो जो Sikkim के जो एक traditional नाम था जैसे कि हैद्रेबाद के ruler को निजाम कहा जाता था तो Sikkim के ruler को चोगयाल कहा जाता था तो ये जो चोगयाल thundup है वो और उनकी जो American पत्नी थी वो ये चाते थे कि Sikkim जो है वो स्वतंत्र राष्ट्र बने और उन्होंने फिर 1960 से लेकर 70 स तक काफी कोशिशे की वो अमेरिका जाते थे लॉबिंग करते थे जो प्रिंस थोंडुक थे उनकी बहुत खुबसूरत और काफी पावर्फुल बहन थी प्रिंसस कुकूला वो तो वो लॉबिंग करते थे कि Sikkim को एक स्वतंत्र राज का दर्जा दिया जाए पर भारत सरकार को ये पसंद नहीं था बेकर Sikkim भारत के security के लिए बहुत ही important था वो पहली बात और दूसरी बात जो Sikkim की majority जनता थी जो 75% of the population जी जो ethnic Nepalese थे वो भारत का हिस्सा बनना चाते थे तो ये बहुत interesting और important बात है पर तब क्या हुआ इंदरा गांधी जो है उनकी भारत में उनके वो खुद बाकी problem से डील करें थी फिर 1971 में जो बंगलादेश लिबरेशन वार हुआ तब काफी जो बंगलादेशे जो refugees आए वो बंगॉल में बज गए और काफी ऐसे issue से जूज रही थी पर बाद में around 1973 के आसपास इंदरा गांधी को लगा कि नहीं हमें सिक्किम को डील करना पड़ेगा पर तब क्या हुआ कि 1973 में जो चोगयाल है थोंडुप जो सिक्किम के राजा थे उनका पचासवा जनम दन था और उस दिन जो सिक्किम के जो democratic forces थी उन्होंने डिसाइड कि है कि हम राजा के खिलाफ और एक प्रो इंडिया एक democratic राइट के हक में एक बगावत करेंगे और 4 एप्रिल को 1973 को एक बहुत बड़ी बगावत हो गई सिक्किम में और काफी रायट्स हुए दंगे हुए लूट पाट हुई और काफी एक उतल पुतल हुई तो फाइनली जो सिक्किम के जो आखरी राजा है थोंडोप उन्हें भारत सरकार की मदद बुलानी पड़ी और फिर भारत की बड़ी फॉज और काफी अड्मिनिस्ट्रिटिव मेकानिजम फिर नाइटीन सेविटिव में पर बना उन्हें डेमोक्राटिक राइट्स कंसीड करने पड़े काफी इंप्रूव हो गये हैं और चोग्याल जो परिवार का महल है गैंग टॉक में और उनके जो परिवार के सरदस्या आते जाते रहते हैं वो कभी नेपाल बुटान और गैंग टॉक में तो ये थी कहानी सिक्किम रियासत की में और खूण हो brewing तो ये थी थी कहानी में परे इंपने तो इसक राइट में जो च自रदी तो परिवार गैंग टॉक में वो